दोस्तो इस दुनिया में बहुत से हुनरबाज लोग हैं जिनको इनकी कुछ खास खुवियों के बज़े से पहचाना जाता है आज के इस वीडियो में हम आपको ऐसे विचित्र लोगों से मिलवाने वाले हैं जिने देखकर आप यकीन नहीं कर पाएंगे फिर चाहे वे दुनिया का सबसी स्ट्रेचेबल इनसान हो या फिर एक सिर्फ विजिन वाली लड़की तो शुरू करते हैं आज का यह है धमाकेदार वीडियो लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले दिया आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए और पास में दिखे बैल आइकन को दबा दीजिए जिससे आपको हमारे नए वीडियो का अपडेट मिल दर्ज करा चुके हैं गैरी टर्नर नाम के शक्स की स्कीन एल हर्स डैनलोस सिंड्रोमक नामक बिमारी की वज़े से काफी फ्लैक्सिबल और पतली है जिसे बिना किसी पेन के काफी खींचा जा सकता है गैरी टर्नर अपनी इस खुबी के कारण दुनिया भर में परफर्मेंस देते हैं और लोगों को अपनी स्किन द्वारा अलग-अलग करतब करके हैरान कर देते हैं इसी विज़े से गैरी बहुत से लोगों की इंस्पिरेशन बन चुकी है दोस्तो हम आपको दुनिया के उस शक्स के बारे में बताने जा रहे हैं जिसने कई सालों से नहाय नहीं है जब आप इसके खाना खाने के तरीकों को देखोगे तो आप इसे देखकर चूप जाएंगे क्योंकि रान में रहने वाले आहमों हर जी ऐसे वक्ती हैं जिने दुनिया का सबसे गंदा इनसान माना जाता है क्योंकि ये खाने में भी कुड़ा कचर रखाते हैं और कभी भी नहीं नहाते इसी वज़े से इनकी बोड़ी भी इसी तरह सित गंदी की आदी हो चुकी है और अब इने लाख कोशिशों के बावजूद भी साफ सुतरा नहीं रखा जा सकता दोस्तो अगर एक्सरे गर्ल की बात की जाए तो नताशा डेमा के नानाम की है लड़की रसिया की रहने वाली है और उसके पास एक्सरे बीजन है जिसकी मिदद से मनुष्य के शरी में उपस्तित चीज़ों को कैप्चर कर सकती है काफी डॉक्टर और साइंटिस्ट द्वारा इनका टेस्ट भी किया गया जिसमें हमेशा सही पाई गई और अपनी इसी चमक कारी शक्ति की वज़े से ही सारे दुनिया में काफी लोग प्री हो गई दोस्तो यह पहचान इन्हें इनके खास बॉड़ी कलर की वज़े से मिले नावकिम गेटविच नाम की हमेला आज बुलंदी के उस मुकाम पर काविज है जहां पहुचना हर किसी का खौब होता है इस महिला का कलर इतना डार्क होने के बावजुदी है अफरिका के टॉप पेड मॉडल्स में से एक है मॉडलिंग के अलावा यह हमेशा ब्लैक राइट्स के खिलाफ खड़ी रहती है और यही कारण है कि लोग ने प्यार से क्वीन आफ डार्क भी कहते हैं और यह महिला अपनी कंट्री में ही नहीं बलकि पुरे विश में क्वीन आफ डार्क के नाम से फैमस होगी है दोस्तों अब इस हैरतंगेज करने वाली महिला से मिली है जांग रुफांग नाम की हमहिला अपने सिर पर उगने वाले सींग के वज़े से चर्चा में रही दोस्तों हमहिला 2010 तक 101 साल की हो गई थी पर बाद में इसी सींग की वज़े से एमहिला पूरी दुनिया में लोग प्रिये भी होगी दोस्तों इस सींग के पिछे इनका एक ट्यूमर दुवारा ग्रसित होना बताया जाता है लेकिन एमहिला इतनी ज्यादा बहदुर है कि यह कभी भी इस भेंकर बिमार की वज़े से नहीं डरी जो काफी लोगों के लिए इंस्पिरेशन है दोस्तों आपने दुनिया में बहुत अजीब और हैरत अंगेज करने वाले लोगों को देखा होगा लेकिन स्टेन जॉन्स नाम के इस वेक्ते ने हर रोज थोड़ी-थोड़ी मात्रा में सिल्वर का सेवन करना शुरू कर दिया और इसका परिणाम यह हुआ कि इनकी पूरी बॉड़ी का कलर ही नीला पड़ गया जिसे देखकर हमें हॉलिवूड फिल्मों के करेक्टर की याद आने लगती है दोस्तों आपको इन्हें देखकर क्या लगता है हमें कमेंट करके जरूर बताएं लगबग हर बॉड़ी बिल्डर यही चाहता है कि उसकी बॉड़ी में कम से कम फैट हो लेकिन अगर आप बात टॉमस टेंफर्ड की की जाए तो यह इनसान अपनी बॉड़ी में मुझूद अलग ही कंडिशन से जूज रहा है और इस मेडिकल स्थिटी के वज़े से इसकी बॉड़ी में बिल्कुल भी फैट स्टोर नहीं हो पाता क्योंकि यह कंडिशन काफी रेध है और बहुती कम लोगों में देखने को मिलती है और इन अपने इस कंडिशन के चलते काफी दिक्कतों का सामना के करना पड़ता है अगर इन्हें थोड़ी सी भी चोट लग जाती है तो फिर फैक ना होने के वज़े से काफी समय तक इने इस समस्या से जूजना पड़ता है दोस्तों आप चाइना के यूजवान हुआन को तो जानते ही होंगे अगर नहीं जानते तो हम आपको इनके बाले में बता देते हैं इनके पूरे श्रीट पर इतने ज़्यादा बाल हैं कि ये किसी बन मानुश की तरह दिखते हैं और इसी कारण इन्हें दुनिया के सबसे ज़्यदा बालों वाले इनसान के तोर पर भी जाना जाता है दोस्तों बंदरों की तरह इनके भी 96 प्रतिशक बॉड़ी पर घने बाल हैं और कई बार तो इनको इतने ज़्यादा हेर की वज़े से चिड़ा आप जाता है लेकिने किसी की बात का बुराना हिवान ते जो इनको सबसे यूनिक मनाती है दोस्तों आपने बहुत से इनसानों को देखा होगा जिसके आखों का रंग अलग अलग और काफी यूनिक होगा अब आप इस बच्चे को ही देख लिजिए जिसके आगे के बाल सफेद होने के साथ साथ इसकी एक आख नीली है दोस्तों इसके पीछे की बज़े एक जैनेटिक डिसाउडर है जिससे कई बार बच्चों की एक आख नीली और ब्राउन हो जाती है वैसे भी जैनेटिक डिसाउडर काफी कम देखने को मिलता है लेकिन आज कल कई सारे बच्चे समस्या का सामना कर रहे हैं दोस्तों आपको किस तरह की आखे सबसे ज़्यदा आकरशक लगती है हमें कमेंट करके जरू बताईए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही आपको हमारा एक वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरू बताईए मिलते हैं से ही रोमान चक वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार धन्यवाद